नमस्कार मैं विशाल पड़ेलेस टीवी में एक बार फिर से आपका स्वागत है आई ले चलते हैं मध्यप्रदेश की बड़ी खबरों क्यों बता देगी तालाब के मुल्यांकन के लिए दो लाग की रिश्वत की हुई मांग ना देने पर सरपंच पर लगाए शब इंजीनियर ने मार्क पीड और अपहरण के आरोप दरसल मामला भिंड जिले के ग्राम पंचायत गाड़ पारा का सामने आया है जहां एक निर्माला दिन तालाब के मुल्यांकन के लिए शब इंजीनियर दोरा सरपंच से दो लाग की मांग की गई सरपंच नरेश सिंग भदावरिया ने कोतवाली पुलिस को आवेदन दे कर बताया कि मेरे रिश्वत का बिरोध करने पर यह मुझ पर आरोप लगाया जा रहा है आईए दिखाते हैं एमपी भिंड से केपी कुछ वहां की यकाशपूर सरपंच नरेश सिंग भदावरिया ने कोतवाली पुलिस को आवेदन दे कर बताया कि मैंने रिश्वत देने का विरोध किया तो सब इंजिनियर ने मुल्यांकन करने से मना कर दिया और मुझे अपरण और लाइसेंसी पिस्टल लगा कर मार पीट आरोप लगाते वी जूटे मामले में फसाने की धमके दी सरपंच ने बताया कि मैं एक आर्मी रिटार्मेंट हूँ मेरा किसी भी प्रकार का कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है सब इंजिनियर का आरोप गलत है इंजिनियर बार बार इस्वत मांगने की बात करता है जिसके विरोध करता हूँ इसकी सिकायत योव डबलू जैसे कई विवाद में भी की जा चुकी है मामला है आज का दो लाग रुपए का कमीशन लेने की बाबत में सब इंजिनियर राजिन जैन जी ने आज हमारे से दो लाग रुपए कमीशन मांगा वो कमीशन मैं नहीं दे पाया इनको आज हमारे तालाब का बिजिट भी करना था तो गाली में बैठ करके कमीशन की बात करने लोगे मैंने कमीशन ने दिया उनने मीडिया वाजी शुरू सकतिते हुई हैम आज माम उनका क्या कहना है उनका कहना है कि जो है आप हमारे को दो लाग रुपए नहीं करेंगे किस चीज के मूह ल्यंकन करवा how जो नरेगा में जो काम होते हैं तालाब का बना इजि दिन में चालाब है उसका मूह लैंकन होना था आप आप सब इंजीनियर को पैसे नहीं दिये तो उसने आपके उपाराण का मामला कराने की कोशिस की और अपरहण तो ऐसे मैं आर्मी एक्समेन हूं परत्मान में सरपांच हूं आज की डेट में हमारी इंडिया के अंदर कहीं भी कोई कंप्लेंट नहीं है ऐसे कौन हमारे को जो है लगा देगा कि हमने जो है किसी का प्रण करा या हम क्या मलब ऐसे कई चोर थोड़ी हैं और जो